नमस्कार, मैं रेणुका, तो आप सबका मेरे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए पत्ता गोभी से बनी एक बहुत ही टेस्टी ऐसी नाश्ते वाली रेसिपी लेके आई हूँ, जो आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी ना खाई होगी। तो देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक पत्ता गोभी ली है। तो सबसे पहले अभी हमें इस पत्ता गोभी के सारे पत्ते निकालने हैं। फिर उसके बाद इन पत्तों का जो डेट होता है उन्हें हमें अच्छी तरह से छीन लेना है। फिर उसके बाद अभी हमें इस रेसिपी के लिए स्टफिंग बनानी है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पत्ता गोभी की जो सब्जी है उसे ली है। तो इस सब्जी को अभी हमें एकदम बारीक कट कर लेना है। तो आप यहाँ दूसरी कौन सी ही सब्जी का इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ मैंने इस सब्जी को कट कर लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इन पत्तों को बॉईल करना है। तो उसके लिए हमें गैस पे एक बर्तन रखना है और इसमें हमें एक गिलास पानी डालना है। फिर हमें इसमें ये सारे पत्ते डालने हैं। और इन पत्तों को अभी हमें एक मिनट तक अच्छी तरह से बॉईल कर लेना है। तो ये जो पत्ते हैं वो अच्छी तरह से स्टीम होने चाहिए। तो अभी यहाँ एक मिनट हो चुका है और ये पत्ते अभी अच्छी तरह से बॉईल हो चुके हैं। फिर हमें इस रेसिपी के लिए स्टफिंग बनानी है। तो उसके लिए हमें गैस पे एक बर्तन रखना है और इसमें हमें एक चम्मच तेल डालना है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच राई डालनी है। फिर राई तड़तड़ने के बाद हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है और इस प्याज को अच्छी तरह से तेल में फ्राई कर लेना है। फिर प्याज अच्छी तरह से फ्राई होने के बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्च डालनी है और इसे भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालना है और आधा चम्मच जीरा पाउडर डालना है। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालनी है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है और अभी इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है।
फिर हमें इसमें बारीक कट किया हुआ सारा पत्ता गोभी डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें एक कप बारीक कट किया हुआ फूल गोभी डालना है। तो आप इसमें और भी सब्जियां डाल सकते हो। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें आधा कप बारीक कट की हुई धनिया डालनी है और स्वाद अनुसार नमक डालना है। और अभी इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और इस स्टफिंग को अभी हमें एक मिनट तक अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है, अच्छी तरह से पका लेना है। तो अभी यहाँ ये स्टफिंग बनके तैयार हो चुकी है। फिर उसके बाद अभी हमें एक बैटर बनाना है। तो उसके लिए हमें एक बाउल लेना है और इसमें हमें एक कप गेहूं का आटा डालना है। फिर हमें इसमें एक चम्मच बेसन डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है और पाव चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। और इन सारे इंग्रेडिएंट्स में थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है। और अभी हमें इसका पतला सा बैटर बनाना है। तो ये बैटर हमें ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। तो इन दोनों आटों को इस पानी में अच्छी तरह से फेंट लेना है। तो अभी ये बैटर बन के तैयार हो चुका है। तो हमें इस तरह से बैटर बनाना है। फिर हमें ये बॉईल की हुई पत्ता गोभी की जो पत्तियां हैं वो लेनी है और इसके बीच में हमें स्टफिंग भरनी है। और उसके बाद अभी हमें इन पत्तों को अच्छी तरह से फोल्ड करना है। तो हमें इसके रोल बनाने हैं। तो इस तरह से तो हमें सारे पत्तों के रोल बना लेने हैं। तो मैंने यहाँ पत्तों के रोल बना लिए हैं। फिर उसके बाद हमें ये बेसन का बैटर लेना है और इसमें हमें ये जो रोल है वो डीप करने हैं। तो इन्हें जो बेसन का बैटर है वो अच्छी तरह से लगना चाहिए। फिर उसके बाद हमें इन्हें फ्राई करना है। तो उसके लिए मैंने गैस पे तेल रख दिया है। फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें ये सारे रोल डालने हैं और इन्हें अभी अच्छी तरह से ब्राउन और क्रिस्पी होने तक हमें फ्राई कर लेना है। तो आप इस तरह से ये पत्ता गोभी का कुछ अलग तरीके का नाश्ता बना के गर्मा गर्म ग्रीन चटनी के साथ नहीं तो सॉस के साथ नाश्ते में सर्व कर सकते हो, नहीं तो आप इन्हें एक स्नैक की तरह सिर्फ चाय और कॉफ़ी के साथ भी दे सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नए टेस्टी रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.